Hello my dear students, कैसे हो भाई सब लोग आप? हाँ, तो मैं शशिकांत शर्मा आपका अपना SK sir NEET Vision Jaipur के इस बेहतरीन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और बच्चों, जैसा कि NEET(UG) 2020 की ऑल इंडिया कोटा की जो राउंड फर्स्ट की चॉइस लॉक होने का आज का दिन है, ठीक है ना। और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के स्टूडेंट्स को मैं बता देना चाहता हूं कि आपके कंसर्न website को आप विजिट करते रहिए, आपके भी state counseling के रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं। और आज का ये वीडियो मैं स्पेशली जो लेके आया हूँ वो राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए लेके आया हूँ, क्योंकि Rajasthan state counseling भी स्टार्ट हो चुकी है, तो उसी का स्केड्यूल जारी हो चुका है, उसी का वेट कर रहे थे। इन्फॉर्मेशन बुकलेट अब तक अपलोड नहीं हुई थी, अब वो अपलोड हो चुकी है, तो उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मैंने स्केड्यूल बता देता हूँ आपको, ठीक है ना। और बाकी की इन्फॉर्मेशन चॉइस फिलिंग कौन कौन से कॉलेज किस प्रेफरेंस पर रखने हैं उसके लिए अपन सेपरेट एक वीडियो बना देंगे, ताकि प्रॉपर इन्फॉर्मेशन जाए और प्रॉपर जिस कॉलेज के आप हकदार हो वो आपको कॉलेज मिले। बच्चों, तो वीडियो मैं स्टार्ट करता हूं, आपको सीधे लिए चलता हूं कि कौन सी वो वेबसाइट है जिस पे अपन को रजिस्ट्रेशन करवाना है, एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और काउंसलिंग करवानी है राजस्थान स्टेट की NEET(UG) के लिए, ठीक है ना बच्चों। तो मैं आपको सीधे लिए चलता हूं <clears throat> उसी वेबसाइट पर, ठीक है ना। तो देखिए <clears throat> ये थोड़ा सा वो हो गया, मैं वापस एक बार इसको क्रॉस करके और आपको वेब पेज ही आ गया, ठीक है ना। तो <clears throat> ये वेबसाइट है कौन सी, तो वेबसाइट देख रहे हो ऊपर W W W R A J U G medical twenty twenty dot com, ठीक है ना। ये वेबसाइट है और इसका ये इंटरफेस है बच्चों, ठीक है। और इन्होंने अब तो सारे की सारे इंस्ट्रक्शंस एप्लीकेशन फॉर्म के फिल करने के लिए इंफॉर्मेशन बुकलेट भी डाल दी है पूरी कंप्लीट। इसके बारे में जो भी क्वेरीज इससे रिगार्डिंग जो इसमें दे रखी हैं उनका अपन बता देंगे वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशन, ठीक है ना। notification को मैं बता देता हूँ पूरा की पूरा कंप्लीट notification. यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ वर्जन में आपको डाउनलोड मांगेगा, तो डाउनलोड करना है उसको, ठीक है ना। मैं डाउनलोडेड फॉर्म मैंने कर रखा है उसको मैं सीधे आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो बच्चों उसी डाउनलोड वाले उस पर मैं आपको लिए चलता हूँ। देखिए, तो ये आपको इंटरफेस दिखागा जो इन्होंने पूरा notification दिया है उसका कंप्लीट अपन एक एक बार जल्दी से ब्रीफिंग कर लेते हैं ताकि आपको पूरा की पूरा schedule पता चल जाए कि किस किस तरह से ये करवाने जा रहे हैं काउंसलिंग। ये वेबसाइट वापस आप अच्छे से देख लो, हाईलाइटेड है W W W dot R A J U G medical twenty twenty dot com ये वेबसाइट है। और इस पे बच्चों मेडिकल मतलब एमबीबीएस सीट्स और बीडीएस सीट्स के लिए ही ये काउंसलिंग अभी ओपन की गई है, तो उसको मैं बता देता हूँ। <clears throat> देखिए जरा यहाँ पे देखो भाई, इसमें सबसे पहले तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाने के लिए बोला गया है। Start date for filling of online application form and deposition of required application fee. Application form fill करने के लिए और जो इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की रिक्वायर्ड फीस है वो आप डिपॉजिट करने के लिए, ठीक है ना, एक नवंबर से स्टार्टिंग कर रखी है जब इन्होंने दिया था, तो लेट शाम को इन्होंने ये अपलोड किया है बोले इन्फॉर्मेशन बुलेटिन क्या ये आपका notification, ठीक है ना, इसीलिए वीडियो नहीं बना पाए थे। अब यहाँ पे एक तारीख से स्टार्ट है और वो कब तक है बच्चों, शाम को छह नवंबर शाम को चार बजे तक, सिक्स नवंबर शाम को चार बजे तक आप वास्तव में ये लास्ट डेट है depositing the application fee at the website. मतलब एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आ, आ जाएगा, ये कल से ही आ चुका है, ठीक है ना। और अब आपकी लास्ट डेट जो रखी गई है वो 6 नवंबर तक आप डिपॉजिट कर सकते हो फीस। ध्यान रखना, इन्होंने क्लियर कट मैंडेटरी बता रखा है इस चीज, इस स्टेप को, ठीक है ना। It is mandatory to step for subsequent process of allotments. A candidate who does not fill application form will not be eligible for allotment, ठीक है ना। Both the parts, part one and part two of the application form must be filled and completed. इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म के दो पार्ट बना रखे हैं, दोनों ही पार्ट फिल करने हैं, लेकिन उनकी शुरुआत ही तब करवा रहे हैं जब एप्लीकेशन फॉर्म आप यहाँ से स्टार्ट करोगे और फीस डिपॉजिट कर दोगे, ठीक है ना। जो भी इन्होंने कंसर्न फीस वहां पर आएगी आपको वो फी डिपॉजिट करनी है और तब आप प्रोसीड कर पाओगे इसमें। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो एक तरह से जैसे ऑल इंडिया कोटा में अपन ने नॉन रिफंडेबल और रिफंडेबल जो रजिस्ट्रेशन फी बताई थी, तो ये मान लो कि एप्लीकेशन फॉर्म की फी जो ये बोल रहे हैं वो एक तरह से नॉन रिफंडेबल फी वाला केस है, ठीक है ना। अगला रजिस्ट्रेशन फी के लिए और जिक्र कर रखा है, तो वो रजिस्ट्रेशन फी जो है वो रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फी है, ठीक है ना। उसके लिए मैं आपको डिस्कस करने जा रहा हूं, बता दूंगा आपको, ठीक है। तो ये लास्ट डेट है डिपोजिशन फी के डिपोजिशन की, इसी वेबसाइट पर ये डिपॉजिट होगी। उसके बाद में नेक्स्ट बच्चों दे रखा है आपको last date for submission the online application form at the website, वो भी 6 नवंबर को है, लेकिन वो रात के ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक का केस बताया गया है, ठीक है ना। ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक आप ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, लेकिन उससे पहले फीस डिपॉजिट हो जानी चाहिए। कहाँ तक? शाम के चार बजे तक पहले ही फीस आ गई कि हाँ आप तुम प्रोसीड कर सकते हो, एप्लीकेशन फॉर्म भरो बाद में, बाद तक का दे रखा है, ठीक है ना, ग्यारह पैंतालीस तक का। <clears throat> तो देखिए जरा, इसके बाद मैं आपको लिए चलता हूं अगले पार्ट पे।
नेक्स्ट जो आपको दे रखा है publishing of provisional list for the verification, ठीक है ना। Personal, person with, uh, disability, defence, PM, S T A, NRI जो ये कोटा के जो आप भरोगे उसमें उसकी प्रोविजनल लिस्ट जारी करेंगे, ठीक है ना, उनको पब्लिश करेंगे अपनी वेबसाइट पर ही, वो भी वेबसाइट पर ही होगी। ये इसकी डेट जो दे रखी है वो बच्चों 7 नवंबर को दे रखी है, ठीक है ना बात। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, document verification before the board for different categories, PWD, defence, PM, ST and, uh, NRI, ठीक है ना। जो notification में इस वेबसाइट पर अवेलेबल है होगा उसके अकॉर्डिंग वास्तव में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। वो डेट जो दे रखी है वो 8 नवंबर को दे रखी है, सुबह 9 बजे से वो वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। <clears throat> उसके बाद में जो आप पूरा की पूरे, अ, वेरीफाई करवाओगे तो ये इसको पब्लिश करेंगे, ठीक है ना। उनकी मेरिट लिस्ट तैयार होगी कि भाई ये candidate S T, S T A, ठीक है ना, एस सी या फिर अदर, अ, कैटेगरीज के हैं, वो सारी कैटेगरीज का कंप्लीट प्रोविजनल मेरिट लिस्ट तैयार करेंगे, ठीक है ना। ये आपकी कहीं ना कहीं ये होगी आपकी स्टेट रैंक एक्चुअल, एक तरह से यहाँ तक आपकी स्टेट रैंक डिफाइन की है, ठीक है ना। अ, राजस्थान काउंसिल ये स्टेट रैंक के हिसाब से अब आइडिया लगेगा कि आपको किस रैंक पे कौन सा कॉलेज मिलने के चांस है, आप आइडिया लगा सकते हो उससे स्टेट रैंक के जरिए, ठीक है ना। आपको पता है कि राजस्थान में टोटल कितनी सीट्स हैं, 230 सीट्स बढ़ चुकी हैं। पहले तो राजस्थान के सारे स्टूडेंट्स को ढेरों बधाई हो, 230 सीट्स बढ़ चुकी हैं, ठीक है ना। अजमेर, उदयपुर, बाड़मेर, ठीक है ना, और एक तो कॉलेज ही नया, आ, स्वीकृत कर दिया गया है, श्री कल्याण, आ, जो सीकर का मेडिकल कॉलेज है वो स्वीकृत हो चुका है। तो इस तरह से टोटल जो है वो 100 सीट तो इसमें है और बाकी 130 सीट उन टोटल को मिला के 50-50 अजमेर और उदयपुर में और 30 सीट जो है वो बाड़मेर वाली जगह पर, ठीक है ना, उस मेडिकल कॉलेज में। तो इस तरह से 230 सीटों की बढ़ोतरी भी कर दी गई है, आपको ढेरों बधाई हो। तो उसके अकॉर्डिंग किस रैंक के हिसाब से आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, क्या प्रेफरेंस वगैरह जो होगा उसके हिसाब से वो मेरिट लिस्ट से एक, से एक आइडिया लग जाएगा आपको, टेंटेटिव आइडिया, ठीक है ना बात। नेक्स्ट स्टार्ट होती है तो ये जो पब्लिशिंग होगी ये होगी कब, <clears throat> ये पब्लिशिंग आपकी चलेगी 9 नवंबर, ठीक है ना, शाम 5 बजे तक, अ, का ये पब्लिश हो जाएगा पूरा की पूरा मेरिट लिस्ट। उसके बाद चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी बच्चों, ठीक है ना। Choice filling and depositing the registration fees, जब चॉइस फिलिंग होगी उसी दौरान ये रजिस्ट्रेशन फीस भी आपसे डिपॉजिट करवाएँगे। और ये रजिस्ट्रेशन फीस क्या है बच्चों, ठीक है ना, वो वास्तव में रजिस्ट्रेशन फीस जो एप्लीकेबल होगी वो देखो जरा, बीडीएस के लिए एप्लीकेबल नहीं है, पहले तो ये ध्यान रखना, पहला पॉइंट, बीडीएस के लिए एप्लीकेबल नहीं है रजिस्ट्रेशन फीस, ये केवल और केवल एमबीबीएस सीट्स के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि <clears throat> government colleges, government society colleges, RUHS, ठीक है ना, उनके लिए दस हजार रुपये है, अनरिजर्व कैटेगरी जनरल के लिए, ठीक है ना, जनरल के लिए। और बच्चों पांच हजार रुपये फीस रखी गई है रजिस्ट्रेशन की, S C, S T, O B C, M B C, ठीक है ना, ये जो अदर कैट ये कैटेगरी है उनके लिए। और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए ये यही फीस बच्चों कितनी है, यही फीस है वन लाख रुपी, एक लाख रुपए। लेकिन ये रिफंडेबल है, ध्यान रखना। अगर आपको सीट अलॉट नहीं होती है throughout the first round से लेके मॉपअप राउंड तक, तो आपको ये फीस वापस से रिफंड हो जाती है। लेकिन जो एप्लीकेशन फी आपने भरी थी, ठीक है ना, वो आपके लिए नॉन रिफंडेबल होगी, वो आपको डिपॉजिट करवानी ही करवानी पड़ेगी, ठीक है ना। <clears throat> तो ये फी का क्राइटेरिया रखा गया है बच्चों, ठीक है ना। उसके बाद जैसे ही आप ये रजिस्ट्रेशन फी जमा करवाते हो और चॉइस फिल करते हो, चॉइस में ध्यान रखना, इन्होंने आगे मैं बताऊंगा, इन्होंने बता रखा है कि ये ऑटो लॉकिंग का केस बनता है। जैसे देखो ये ये दे रखा है यहाँ पे इन्होंने चॉइस फिलिंग वाला, तो डेट तो उसकी चॉइस फिलिंग की कहाँ से स्टार्ट हो रही है, दस नवंबर से स्टार्ट हो रही है और तेरह नवंबर तक चलेगी बच्चों। दस से लेके तेरह नवंबर तक आप चॉइस फिल कर सकते हो, प्रेफरेंस लिस्ट तैयार कर सकते हो, उनमें चेंज कर सकते हो सीक्वेंस को, ठीक है ना बात, अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से। लेकिन ये तेरह नवंबर की शाम पांच बजे और पांच बजे पर ही तेरह नवंबर को ये ऑटो लॉकिंग का केस बनता है। जैसे ऑल इंडिया कोटा में ऑटो लॉकिंग का सीन था, लेकिन आपको एक पर्टिकुलर टाइम भी दिया गया था कि जैसे ये दो नवंबर का ही आज का दिन है, ठीक है ना, तो पर्टिकुलर टाइम रखा गया था कि इसमें आप उनको लॉक कर दो चॉइस वॉइस को, ठीक है ना। अगर किसी ने नहीं भी किया है तो वहां पे भी फाइनली अपने आप ही लॉक मान ली जाती है फिर वो, ठीक है ना। लेकिन उसमें ये ऑटो लॉकिंग का सीन इस तरह से नहीं था, मतलब उसमें पर्टिकुलर टाइम दिया गया था। यहाँ आपको इस तरह से टाइम नहीं दिया गया है, ये अपने आप ही जब आप चॉइस जो फाइनल चॉइस फिलिंग जो कर दोगे उसके बाद शाम पाँच बजे के आपका अपने आप ही ऑटो लॉक हो जाएंगी, ठीक है ना बात। उसके बाद कोई चेंज इनमें नहीं हो पाएगा बच्चों। इसके बाद नेक्स्ट देखो जरा, अगला मैं थोड़ा सा और आगे बता बता देता हूं इसको। इसके बाद में आएगी बच्चों printing of the online application form after auto locking of the choices filled and saved by the candidate. जो भी आपने चॉइसेस फिल की हैं और सेव की हैं, ठीक है ना बात, उनकी प्रिंटिंग आप ले सकते हो। ये वास्तव में तेरह नवंबर को ही शाम सात बजे और उसके बाद से स्टार्ट है, आप उसके बाद में प्रिंट आप ले सकते हो अपनी चॉइस फिल जो की है आपने, ठीक है ना। नेक्स्ट वो आपके जो फिल्ड चॉइस है उनको पब्लिश करेंगे, publishing of first round allotment information on website. Online ही इसी वेबसाइट पर वास्तव में पहले राउंड की जो रिजल्ट है, मतलब कौन सी सीट कौन सा मेडिकल कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा बच्चों। और वो डेट होगी आपकी उन्नीस नवंबर, ठीक है ना। उन्नीस नवंबर को रात में मिडनाइट में, मध्य रात्रि में वास्तव में आपको ऑनलाइन ही ये रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा आपको कि कौन सा कॉलेज मिला है। तो आपको सबसे बढ़िया बढ़िया कॉलेज आपको मिले, ये हमारी हार्दिक शुभकामनाएं आपको। उसके बाद में उसकी प्रिंटिंग आप ले सकते हो अलॉटमेंट लेटर की ऑनलाइन थ्रू वेबसाइट, ठीक है ना, इसी वेबसाइट से आप उसका प्रिंट ले सकते हो, जो अलॉटेड हुआ है, जो अलॉटमेंट लेटर है उसका प्रिंट ले सकते हो आप, ठीक है ना। और ये कब से कब तक का मैटर है, 20 नवंबर से लेके 25 नवंबर तक का केस बनता है, ठीक है ना, 20 से लेके 25 नवंबर। और बच्चों यही टाइम वो है जब आपको कैंडिडेट को रिपोर्टिंग करनी है और फाइनली वो राउंड वन का जो अलॉटेड कॉलेज है वो ज्वाइन कर सकते हो आप, ठीक है ना। यही टाइम रखा गया है, ठीक है, मतलब यही डे रखे गए हैं, 20 नवंबर से लेके 25 नवंबर तक का ही ये दिन है, ठीक है ना। तो यहाँ से आप अलॉटमेंट लेटर लेके और रिपोर्टिंग कर सकते हो, लेकिन साथ में जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई करवाना, मतलब document self attested documents particular जो चाहिए होते हैं, ठीक है ना, चाहे वो कास्ट सर्टिफिकेट हो, ठीक है ना, आपको ये जो नीट का जो रोल नंबर वगैरह है उनका पूरा की पूरा, और जो आपकी रैंक आई है ऑल इंडिया रैंक, ठीक है ना, उसका आपको लेके चलना है। वो डॉक्यूमेंट्स के बारे में एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन से आपको मैं पूरा और बता दूंगा, ठीक है ना, अगले वीडियो में। तो वो आप रिपोर्टिंग करोगे, ज्वाइन कर सकते हो, ये ज्वाइनिंग करोगे, ठीक है ना। अब इसके लिए भी दो कंडीशन है, फिजिकल वेरिफिकेशन करवाना है आपको आपके डॉक्यूमेंट्स का साथ में ज्वाइनिंग भी होनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखना, एक तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस जिनको अलॉट हुआ है, गवर्नमेंट सोसाइटी मेडिकल कॉलेजेस जिनको अलॉट हुए हैं, इसके अलावा झालावाड़ आरयूएचएस मेडिकल कॉलेज जिनको अलॉट हुए हैं, ठीक है ना, उनके जो स्टूडेंट हैं वो वास्तव में कहाँ जाके आपको रिपोर्टिंग करनी है, वो जाके रिपोर्टिंग करनी है बच्चों academic block SMS medical college Jaipur में। उन बच्चों को तो समझ में आ गया जिनको government medical college, government society medical college, particular कुछ आरयूएचएस झालावाड़ मेडिकल कॉलेज, ये जो अलॉट हुए हैं वो वास्तव में एसएमएस के एकेडमिक ब्लॉक में जाके आप रिपोर्ट करोगे। लेकिन बच्चों जो सारे जितने भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जिनको अलॉट हुए हैं, इसके अलावा जितने भी डेंटल कॉलेज जो बीडीएस जिन्होंने मांगा था और उनको अलर्ट हो चुका है, वो वास्तव में रिपोर्ट दूसरी जगह करेंगे, वो करेंगे गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर में जाके रिपोर्ट, ठीक है ना बात, कोई दिक्कत। इसके बाद में यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, उसी दौरान वास्तव में क्या होगा, against first round counselling for deposition of original documents, prescribed fee through demand draft, electronic mode and two copies of application form along with all relevant documents. सारे की सारे सेल्फ अटेस्टेड जो रिलीवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके साथ उस समय होने चाहिए, ठीक है ना बात। इसके अलावा वास्तव में एप्लीकेशन फॉर्म की दो कॉपी आपके पास होनी चाहिए, ठीक है ना।
फोटो आपके पास होने चाहिए, ठीक है ना, और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ आप जाओगे और साथ में सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज के साथ, ठीक है ना, दो दो को तीन तीन कॉपी आप ले जाना ताकि वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट ना हो बीच में, ठीक है ना। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, डिमांड ड्राफ्ट, मतलब जो कंसर्न कॉलेज है जो आपको अलॉट हुआ है उसकी जो फी है उसका डिमांड ड्राफ्ट आपको डीडी बनवाना पड़ेगा, बैंक में जाके आपको डीडी बनवाना पड़ेगा उसके फेवर का, ठीक है ना। वो आपको पर्टिकुलर कॉलेज की उसमें आपको मिल जाएगा और यहाँ पे भी लिस्ट दे दी जाएगी कि किसके फेवर में डीडी बनवाना है, तो वहाँ बैंक में जाके डीडी बनवा लाओ, या फिर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक मोड से भी आप पेमेंट कर सकते हो, ठीक है ना। उनकी कॉलेज की फी है ये, अब समझ रहे हो बात को, जो कॉलेज मिला उसकी जो फी है उसकी वो आप फी डिपॉजिट कर सकते हो बच्चों। उसके बाद में ये खत्म होता है यहाँ पे आपका राउंड फर्स्ट, ठीक है ना बात। अगर राउंड फर्स्ट में आपको सीट अलॉट नहीं हुई है तो आपको री रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आप एप्लीकेबल हो, सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहोगे। उसके बाद में भी आपको नहीं मिलता है तो भी तो आप मॉपअप राउंड के लिए भी एलिजिबल रहोगे, ठीक है ना। लेकिन सेकंड राउंड और मॉपअप राउंड ये जो होंगे वो ऑफलाइन मोड में होंगे बच्चों, ठीक है ना, कंप्लीटली ऑफलाइन मोड में रखे गए हैं, ठीक है ना। तो इसमें ध्यान रखना, इनकी अभी डेट वगैरह कोई डिस्क्लोजर इन्होंने नहीं किया है। जैसे ही इनकी डेट आएगी वो according to all India quota के हिसाब से, ठीक है ना, मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो की लिंक मैं आपको भेज दूंगा, उसको आप देख लेना, उसके हिसाब से पैरेलल चलेगा लेकिन जिगजैग मैनर में चलेगा, डेट क्लैश ना हो ताकि, ठीक है ना। मैंने बहुत बढ़िया तरीके से आपको उस वीडियो में समझाया है, ठीक है ना, इस पर लिंक आपको मिल जाएगी उसकी, ठीक है बच्चों। तो सेकंड राउंड सीट अलॉटमेंट ये ऑफलाइन होगा, इसके लिए अभी कोई डेट नहीं दिया, ये इसीलिए विजिट करते रहो। कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस, उसके बाद mop up round of seat allotment, ठीक है ना, मॉप अप राउंड ये फाइनल राउंड होगा जिसमें जितने भी सीट्स अवेलेबल रहेंगी वो सारी की सारी फिल कर दी जाएंगी बच्चों। तो ये कुछ जो पूरा की पूरा notification की इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आपके साथ शेयर की। इसके बाद में इंफॉर्मेशन बुकलेट से, इसके अलावा जो मेडिकल कॉलेज की चॉइस फिलिंग वगैरह है, प्रेफरेंस लिस्ट वगैरह है, उनके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आया हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।